नमस्कार, स्वागत आप सभी का। और आज के वीडियो में आपसे मैं जो बात करूंगा वह यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब के विषय में करूंगा। कुछ ही मिनटों के बाद जब ये वीडियो देखेंगे तब शायद 29 अक्टूबर 2020 हो चुकी होगी और ये वीडियो 29 अक्टूबर की सूचना को लेकर है, क्योंकि 29 अक्टूबर से पंजाब विश्वविद्यालय में साक्षात्कार अर्थात इंटरव्यू प्रारंभ होने वाले हैं। उसके बारे में आपको सूचना देनी है, इसीलिए ये सूचना आपको और लोगों तक भी शेयर कीजिएगा जिन्होंने पंजाब विश्वविद्यालय में रिसर्च के लिए आवेदन किया है, MPhil PhD के लिए, उन सभी तक वीडियो शेयर कीजिएगा। सूचना यह है, मोटी मोटी और बहुत छोटा सा वीडियो है, 1-2 मिनट का, उम्मीद करता हूँ आप देंगे। पंजाब विश्वविद्यालय ने PhD के लिए जो बच्चे सिलेक्ट हुए हैं इंटरव्यू के लिए उसकी लिस्ट जारी की है। वह लिस्ट कहाँ है, क्या लिंक है, वह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख चुका हूँ। आप चाहें तो वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं, लिंक को देख सकते हैं और समझ सकते हैं। लेकिन जिनको वीडियो पूरा देखना है पूरा देखे और जिसको जितना देखना है उतना देख के जा सकता है। सूचना है, शुरू करते हैं। <clears throat> सभी कोर्सेज की और सभी कोर्सेज के साथ साथ कितने बच्चे हैं, किस किस कैटेगरी के हैं, उसकी लिस्ट भी जारी करी है यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब ने। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इंटरव्यू ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, उस चीज़ के लिए भी आप वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा। मैं पहले कोर्सेज के साथ साथ बता दूंगा धीरे धीरे करके। डिपार्टमेंट ऑफ अप्लाइड एग्रीकल्चर 7 बच्चे हैं इसमें इंटरव्यू के लिए। Department of applied agriculture food and science technology, इसमें 12 बच्चे हैं। डिपार्टमेंट ऑफ बायोकेमिस्ट्री में 22 बच्चे हैं। डिपार्टमेंट ऑफ बॉटनी में PhD के लिए 14 बच्चों का चयन हुआ है और साथ ही साथ डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री में आपके 58 स्टूडेंट्स हैं। Department of computational science theoretical and computational chemistry 41 students हैं। Department of computational science bio information 67 student हैं इसके अंतर्गत। और ये जो मैं संख्या बता रहा हूँ इसमें जनरल, OBC, EWS, SC, ST और PH सभी कैटेगरी के बच्चे शामिल हैं। क्या नाम है और उनके साथ साथ क्या उनके रजिस्ट्रेशन नंबर हैं, वह लिस्ट में दिए हैं, विथ कैटेगरी दिए हैं। क्योंकि कैटेगरी इसीलिए दी है विश्वविद्यालय ने, ये भी हो सकता है कि एक कैंडिडेट के रोल नंबर पर 2 बच्चे ना चढ़ जाएं, नाम ना आ जाए, या फिर 2 नाम वाले कैंडिडेट के रोल नंबर ज़्यादा ना हो, तो इसीलिए बच्चे का रजिस्ट्रेशन नंबर और नाम और कैटेगरी दी है। जैसे कि अगर पंकज नाम के कैंडिडेट 2 से अधिक हैं तो कैसे हम फ़र्क पता करेंगे कौन सा हम हैं और कौन सा कोई दूसरे का नाम है, तो इसीलिए कैटेगरी और रजिस्ट्रेशन नंबर दिया गया है। कंप्यूटेशनल साइंस के बाद department of mathematics and statistics है, मैथमेटिक्स स्टैटिस्टिक्स में इसके बाद माइक्रोबायोलॉजी है, फिजिक्स है, और उसके बाद एजुकेशन है, जियोलॉजी है, physical education, computer science and technology है, एनवायरमेंटल स्टडीज़ एंड टेक्नोलॉजी है, जियोलॉजी है, ज्योग्राफी है, और उसके बाद ये है आपका human genetics and molecular medicine. उसके बाद है department of human genetics and molecular medicine, pharmaceutical science and nutrition production है इसके अंतर्गत। <coughs> फिर है डिपार्टमेंट ऑफ फार्माकोलॉजी है, फिर है लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस, 26 बच्चे हैं इसमें। Mass communication and media studies, mass communication and media studies only for 5 student हैं, जिसमें से 2 जर्नल हैं, एक OBC है और एक EWS है और एक SC है। ये 5 बच्चों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। हो सकता है एक या 2 ही सीट होंगी इसके अंदर, कंफर्म करके आप देख लीजिएगा। फिर उसके बाद है South and Central Asian studies, जो कि मेरा डिपार्टमेंट हो सकता था यदि मैं अप्लाई करता तो इस विश्वविद्यालय, लेकिन पैसों के अभाव के कारण मैं अप्लाई नहीं कर पाया। कोई बात नहीं, कुछ महीने के बाद करेंगे। डिपार्टमेंट ऑफ इंग्लिश 16 स्टूडेंट है इसके अंतर्गत, और डिपार्टमेंट ऑफ हिंदी 32 स्टूडेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ पंजाबी में 6, डिपार्टमेंट ऑफ लॉ सबसे ज़्यादा इसमें स्टूडेंट हैं 80। उसके बाद फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन इसके अंतर्गत है 44, इकोनॉमिक्स में 31, हिस्ट्री में है आपके 34, सोशलॉजी अर्थात समाजशास्त्र में है 64। यह पूरे बच्चों के नंबरिंग मैंने बताई कि सब्जेक्ट में PhD के लिए कितने बच्चे हैं, और साथ ही साथ ये पूरी लिस्टिंग का लिंक मैंने दिया हुआ है, आप ध्यान से देख लीजिएगा, अपने नाम को चेक कर लीजिएगा और किस डेट को किस टाइमिंग पे किसका इंटरव्यू है इसकी सूचना आपको मेल, फ़ोन या व्हाट्सएप से हो सकता है मैसेज के माध्यम से प्राप्त हो चुकी होगी। लेकिन यदि प्राप्त नहीं हुई है तो जो भी आपके पास हेल्पलाइन नंबर है, ईमेल आईडी है यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब की या आपके पर्टिकुलर विभाग की, वहाँ से ज़रूर संपर्क कीजिएगा, क्योंकि 29 अक्टूबर आज है और आज ही इसके इंटरव्यू भी स्टार्ट है। हो सकता है सुबह 9 बजे इंटरव्यू हो या 11 बजे हो या दोपहर 1 बजे से हो, लेकिन उससे पहले कंसल्ट ज़रूर कर लीजिएगा। <coughs> एक चीज़ मैं और बता दूं कि कुछ डॉक्यूमेंट्स की आपको आवश्यकता पड़ेगी। हो सकता है इंटरव्यू से कुछ मिनट पहले आपसे फोटोकॉपी मांगा जाए या स्कैन डॉक्यूमेंट्स मांगा जाए, आपसे मेल करवाया जाए, उनको रेडी रखिएगा, तैयार रखिएगा। डॉक्यूमेंट्स मैं आपको बता देता हूँ कि आप जिस भी कैटेगरी से संबंध रखते हैं, OBC हो, EWS हो, PWD हो, जर्नल हो, SC हो, ST हो, उसके अगर प्रमाणिकता के प्रमाण पत्र मांगे जाते हैं तो वह सर्टिफिकेट ज़रूर तैयार रखिए। हो सकता है आपसे मांगा जाए ऑन the spot भी या ईमेल के माध्यम से भी। डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ तैयार रखिएगा, लास्ट मार्कशीट, खासकर मास्टर्स की मार्कशीट को तैयार रखिएगा, CUSAT का एडमिट कार्ड, उसका स्कोर कार्ड और जो भी प्रवेश परीक्षाएं आपने पास की हैं जिसके आधार पे यदि आपको एग्जाम्प्टेड किया गया है क्षमा कीजिए, यदि आपको एग्जाम्प्टेड किया गया है नेट पे, JRF पे, RJNF पे, नेट पे, JRF पे और MPhil पे, JEST पे, गेट पे, GPAT पे और इसके अलावा CSIR के JRF होते हैं, इस पे यदि आपको एग्जाम्प्टेड किया गया है तो इन सभी के जो भी आपने क्वालिफाई किया उसका सर्टिफिकेट भी तैयार रखिएगा। हो सकता है इंटरव्यू के वक्त उससे पहले आपसे मांगे जाएं, इन चीज़ों का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। और JRF का अवार्ड लेटर भी तैयार रखिएगा यदि आपको इश्यू हुआ है, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। और कुछ नया नहीं है। और इंटरव्यू के शेड्यूल क्या होगा, हो सकता है मेल नहीं आया है आपके पास आ जाए सुबह होने तक। तो यह पूरी सूचना थी, आपको बतानी थी। कोई सूचना छूट गई हो तो मुझसे कमेंट करके पूछिएगा यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब के विषय में। और ये पंजाब की सेंट्रल यूनिवर्सिटी है जो कि CUCET 2020 की प्रवेश परीक्षा हुई थी उसके अंतर्गत आती है। एक चीज़ शायद मुझसे छूट गई है, माध्यम, कि इंटरव्यू का माध्यम क्या होगा। <coughs> क्षमा कीजिए, कोविड की वजह से, पेंडेमिक की वजह से और जो देश में कृषि बिल पास हुए थे उसकी वजह से जो देश में माहौल है असंतोष का, सिस्टम और व्यवस्था के प्रति, उन सब चीज़ों को देखते हुए जो व्यवस्था की गई है संस्थान के द्वारा इंटरव्यू लेने की, वह इस बार ऑनलाइन माध्यम की की गई है। जी हाँ, आपने सही सुना, ऑनलाइन माध्यम से आपका साक्षात्कार होगा। कितने मिनटों का होगा, किस ऐप या किस तकनीक के माध्यम से होगा, यह स्पष्ट नहीं है। इसकी जानकारी आपको मिल जाएगी जब आप तक शेड्यूल का इन्फॉर्मेशन पूछेगा कि 29 अक्टूबर को है या 30 अक्टूबर को है या 31 अक्टूबर को है या 1 नवंबर को है, तो उसका वेट कीजिए। इस वीडियो को आपने देखा और पसंद किया, ज़्यादा कुछ खास नहीं था इस वीडियो में, अच्छा ही किया कि वीडियो को आपने पूरा नहीं देखा। फालतू बकवास तो मैं करता ही रहता हूँ, मेरी कितनी बकवास सुनेंगे आप? मेरी बकवास करने की सीमाएं हैं तो आपकी भी तो सुनने की सीमाएं हैं, क्योंकि जो blunder university of south Bihar ने किया है उसको लेकर जो सवाल जवाब हुए हैं पिछले 5-6 घंटे से दिमाग भन्नाया हुआ है मेरा। और ये वीडियो मैं बनाने भी नहीं वाला था यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब का, लेकिन वही है कि किसी और का गुस्सा कहीं और निकालने से अच्छा है सूचनाएं सही व्यक्ति तक दी जाए, इसलिए वीडियो बनाया कि साउथ बिहार ने जितना परेशान किया है, लिंक देता है तो ओपन नहीं होते हैं, और जो लिंक ओपन हो रहे हैं वो प्रॉपरली काम नहीं करते हैं। और आपने लास्ट डेट भी आज दे दी 28 अक्टूबर रात्रि 11:30 बजे तक फीस पेमेंट करने की काउंसलिंग की, और आपने बैकअप में जो फ़ोन नंबर दिए हैं कोई फ़ोन नहीं उठाता है, ईमेल आईडी पे जवाब नहीं देता है, बच्चे करें तो करें क्या? तो उसका गुस्सा मैं नहीं उतारना चाहता था, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया। और कैसा लगा कैसा नहीं लगा वह तो आप बताएंगे, लेकिन मेरी तरफ से बहुत बकवास वीडियो है, लेकिन आपने यहाँ तक देखा तो बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। CUCET का कोई भी नया अपडेट आएगा तो आपको पता लगेगा। और इस वीडियो से पूर्व मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ गोवा के विषय में बताया था, जिसकी PhD और MPhil के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो जल्दी आवेदन कर दीजिए।
36 से लेकर 48 घंटे हैं आपके पास यूनिवर्सिटी ऑफ गोवा में अप्लाई करने के लिए, एमफिल और पीएचडी के लिए। क्या है पूरी इन्फॉर्मेशन, अलग से वीडियो बनाया है, उसको ज़रूर देखिएगा मेरे चैनल पर जाकर, और आपको वहाँ से सारी सूचनाएं मिल जाएंगी। और मेरे किसी भी वीडियो पे कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में उस वीडियो का लिंक या नाम और अपना सवाल ज़रूर लिखिएगा, तब मैं अच्छे तरीके से आपका जवाब दे पाऊँगा। और 1 या 2 दिन के बाद 1 घंटे का मैं ऐसा वीडियो बनाऊंगा या आधे घंटे का, जिसमें आपके सवाल जवाब ही मैं लूँगा जो पिछले 2 या 3 हफ्तों से मेरे से लगातार पूछे जा रहे हैं, और कुछ कॉमन सवाल को भी लूँगा। तो उस वीडियो का भी वेट करिए। यूट्यूब लाइव नहीं कर पाऊँगा क्योंकि सुविधाएं नहीं हैं, परमिशन नहीं है। और यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब में जिन बच्चों का सिलेक्शन हुआ है इंटरव्यू के लिए, उनको बहुत बहुत मुबारकबाद। और सनॉप्सिस को बेहतरीन तरीके से डिज़ाइन कीजिएगा, टॉपिक्स को अच्छे से डिफाइन कीजिएगा, रेफरेंसेस का कलेक्शन अच्छा रखिएगा, अपनी <coughs> रिसर्च मेथोलॉजी को क्लियर रखिएगा, और साथ ही साथ रिव्यू ऑफ लिटरेचर अगर नहीं डाला है सनॉप्सिस में तो सनॉप्सिस लेकर जाना दूर, आप इंटरव्यू की बात छोड़ दीजिए। यदि रिव्यू ऑफ लिटरेचर, ध्यान रखिए, यदि सनॉप्सिस में आपने रिव्यू ऑफ लिटरेचर को इंक्लूड नहीं किया है, साथ ही साथ चैप्टराइजेशन नहीं किया है, और साथ ही साथ आपने रेफरेंसेस सूची एंड डेटा कलेक्शन के लिए पूरे ग्रंथ की सूची नहीं दी है, तो आपका सनॉप्सिस भी बेकार है, इंटरव्यू देना भी बेकार है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और कुछ सवाल हो इस वीडियो को लेकर, इसकी सूचनाओं को लेकर, इंटरव्यू के प्रोसेस तो नहीं पता है, सनॉप्सिस या वाइवा से पूर्व की तैयारी को लेकर, तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, जितना हेल्प हो सकेगा करूंगा। और ये भी ज़रूरी नहीं है कि हर वीडियो पर आपके हर सवाल का जवाब मैं कुछ मिनटों में दे सकूं, मेरी भी लिमिटेशन है जवाब देने की, और ये ज़रूरी भी नहीं है कि 24 घंटे मेरे पास इंटरनेट हो और मैं स्क्रीन के सामने बैठकर आपके सवालों का जवाब दे सकूं। देर सवेर हो सकती है तो उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूं, लेकिन कोशिश यही करता हूं सही समय पर सही व्यक्ति को समय से पहले जवाब दे सकूं कि आपका भी नुकसान ना हो और मुझे मेरे दर्शकों का प्यार, मेरे श्रोताओं का प्यार मिलता रहे। इस बकवास को सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। किसी और सूचना के साथ कुछ समय के बाद पुनः आपसे मिलूंगा। अपना और अपनों का ध्यान रखिएगा, यहाँ से मजबूत रहिएगा और यहाँ से विश्वास करिएगा तो आप कुछ भी कर सकते हैं, किसी भी परिस्थिति से निकल सकते हैं और संकट के घड़ी में भी आप रास्ता प्राप्त कर सकते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।